हलो फ्रेंड्स हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए बहुत ही सुन्दर सा पायदान लेकर के आए हैं यह देखिए दो कलर का यह बॉर्डर वाला पायदान है यह देखिए हमने आपको यह हमने बाइस फंदे से बनाया आप इसमें टूक के मल्डिपस से ज खांदा कर सकते हो इसके साब से हमने यह 4 का बनाया आप 6-8-10 का जितना चोड़ा आपको बॉर्डर चाहिए आप उतना बना सकते हो यहांसे यहां तक की Angels थारा फंदा और और चार फंदा यह यहांपर है और हमने यह दो दो कलर से बनाया है एक एक फंदा यहां पर यह आपको आप चुन्नी माय क्रे मून किसी भी चीज से बना सकते हो जो भी आपके पास है कोई कपड़ा है आप उससे भी बना सकते हो यह देखे इसके लिए हमने यह आठ नंबर की सलाई ली हुई है आप कपड़े की पट्टी की मुटाई और चोडाई के हिसाब से यह सलाई प फालतू यह पट्टी की चोड़ाई हमने रखी है तीस वज़से हमने यह आठ नंबर की सलाई ली हुई है यह देखे अब सबसे पहले हमने क्या करना है यहां पर एक नॉट लगाएंगे मैं यह पाइदान अठार फंदे डाल करके और चार बॉर्डर कर यह 22 फंदे डाल करके हमने बनाए है उतने कहीं मैं आपको यह बता रही हूं यह देखे एक नॉट से फंदा हो गया फिर देखे बाकि फंदे डालेंगे कैसे यह देखे इस तरह से क्रॉस कराते वे इस तरह इन को से फंदा डालना बहुत आसान है जिसको फंदा डालना नहीं आता वह विस तरह से भंदे डाल सकता यह देखे, तीन पंदा हो गया चार मैं सही छतार धाया ऑजंगे आघे जियाक काई एगा कहला है यह तरह की नांड़ोर्ट एटाएपशचैनर के तो लगा लेंगे सबसे पहले देखें नॉट लग गया इस ते एक फंदा बन गया तीन फंदे और डाल लेंगे यह देखें दो तीन चार तोटल चार फंदे हो गए अब यह देखें कि अगर आप सीधा सीधा बनाना चाते हो तो दोनों साइड से आपको सीधा सीधा बनाने से भी इसी तरह यह देखिए अब इस पट्टी को आगे को कर लेंगे इसको नीचे से इस तरह से ला करके बूल लेंगे यह देखिए कि इस तरह से फंदा डालते हैं तो पहली सलाई आराम से बनाते हैं अगर यह खीच जाएगा तो बीच में गैफ आ जाएगा अभी हमें पहली सलाई में कुछ भी नहीं करना है सभी फंदो को रटा रटा बूनते वे पूरी सलाई बना करके कंप्लेट कर लेनी है यह देखिए इसी तरह हमें सीधे साइड से भी जो फंदा जिस कलर की पट्टी से बना है उस कलर की पट्टी से बना करके पूरी सलाई कंप्लेट कर लेंगे यह देखिए ऋल्टे की दो लैन दोनों साइड से एक सलाई बन के एक रोग कंप्लेट कर लेंगे फिर इसके बाद डिजाइन बनाना श्टाट करेंगे अब यह देखिए अब यहाँ पर हम दूसरे कलर की पट्टी से बनाएंगे तो इस पट्टी को यह देखिए उपर से पीछे को ले जाएंगे यह देखे और इस पट्टी को नीचे से आगे को लाएंगे यह देखे क्रॉस कराते हुए इसको थोड़ा इस दरह से टाइट कर लेंगे यह देखे दोनों साइड से उल्टे की एक रोब बन करके कम्प्लेट हो गई है अब हम इसमें डिजाइन बनाएंगे बॉर्डर जो है इसमें कुछ नहीं करना है देखे पहला फंदा उतार लिए पट्टी को अपने साइड कर लिए यह चार फंदे हमें ऐसे बनाते जाने है इनमें कुछ नहीं करना है अब यह देखे अब यहां से हम डिजाइन बनाना इस से बढ़ा सकते हो यह देखे पीछे साइड से हमने लिया एक फंदा बूल लिया यह दek के अब इस फंद को उता रहेंगे नहीं अब है है अब हमने पीछे से बनाया था अब यह आगे सिसे देखें तो अब यह देगे दो फंदा हो गया एक फंदा बढ़ गया और बाके की फंदों को इससे दर से उल्टा-उल्टा बुल लेंगे लाश्ट में यहां पर दो फंदे छोड़ देंगे एक फंदा हमने यहां पर बढ़ा लिया और यहां पर यह दो फंदा छोड़ देंगे अब यहां पर यह दो फंदा छोड़ देंगे और यहीं से पलट जाएंगे अब सीधे साइड से जो फंदा जिस कलर की पट्टी से बना हुआ है उसी कलर की पट्टी से बनाते जाएंगे अब यह देखे जो हमने यह फंदा बढ़ाया था इसको भी उल्टा ही बोल लेंगे इस साइड से हमने एक फंदा यहां पर बढ़ाया था उसको भी यह देखे इस तरह से उल्टा ही बोल लेंगे फिर पट्टी को पीछे को करेंगे, क्रॉस कराते वे नीचे से इस पट्टी को आगे कुला करके, यह जो बॉर्डर वाला फंदा है, इनको बोल लेंगे, यह देखें, उल्टे की दो रोबन करके, कंप्लेट हो गई है, अब यहां से पहला फंदा उतार लेंगे, पट्टी को को साइड कर पर इंद ? एंद प्टीべVER इंद में पर भेर्या लिए यहां पर जैसे सिलाई करते हैं उस लस़े यहां पर से यहां पर комп TC अब यह जो फंदा है तो इसमें पहले पीछे साइड से इंदr यह देखे यह जो पीछे का है इधर से पहले एक फंदा बुन लेंगे इसमें फिर फंदे को उतारेंगे नहीं यह देखे फिर वापस आगे जो है यहां से यह बुन लेंगे इस तरह से इसमें हमने दो फंदे से हमने दो फंदा बना लिया यह देखे एक फंदे से दो फंदा बढ़ा लिया पहले एक फंदा दो तरह उल् Warm-dij छोड़ा था वैसे यहां पै दो चोड़ा था और यह सी परड़ जाएंगे सीज़े साइब से जो फंदा जिस एक पट्टी से बुना है उस कद्टी से बुंते जाएंगे यह न देखिए जब बढ़ा हुँ फंद रही उसको भी उठाई बुनेगे यह लड़ाए था इस में पपार बिया तब आब इस पट्टी को पीछे और कर देंगे इसको नीचे से आगे कुला कर यह बौडर वाले फंदे को बुन देंगे आपको दिखा देते हूं कि फंदा कैसे बढ़ाते हैं यह चार बौडर के फंदे बुन गए इसको आगे कर लेंगे पटी को और यह देखिए यह MH доступ आ अगे से नहीं हे लएकलिक के पीछे से घचई से लेकर हमने बना लिया खंदood अब इस हमम लोड दार हम呀髏 सबनें आजब ते पोड़ गया कि आप इसमया कि दी है पुरंदे में दो नीटा ओगया कि यह इस तरह से अदुत मो Soci आप यह देखें से अब यहां पे देखेंस दो और में हमने चारप जोड़े थे अब दो फंद और च्छोड़े उसे सरे नेर्पर लेए अप्सदार यह यह पर जाएगे इसी तरह से दो कर के फाराफ 10 ने खोड़ लेते हैं और जितने बार हमने एक एक फंद यह पर चोड़ेंगे उतनी बार यह एक एक फंद यहां पर बढ़ा लेंगे इतना करने के बाद दिखाती हूं यह दिखें फ्रेंड्स यह हाफ बन करके त्यार हो गई घुए और यहां पर हम metropolitan अठारा फंद हो गया और यह देखिए एक ही करके यह 9 वर फंदे बढ़ गया है एक दो तीन चार पांथ छे साथ आठ और नौ तो यह जो 9 फंदे जो बढ़े हैं इनको नहीं छोड़ना है जो हमने 18 फंदे नीचे डाले थे उनको दो दो करके यह हमने छोड़ लिया है तो अब यह 18 फंदे छोड़ गये और यह 9 फंदे बढ़े हूए है इनको हमने बुल लिया अब यह इसे पलट जाएंगे यह देखे हैं और यह 10 विख नहीं बढ़े हूआ सिर्फ इन यह को बुलन लेंगे है और जो हमने 18 फंदे यह डाले थे यह दो डो करके हमने छोड़ दिया है ये देखे, ये बढ़ा हुआ फंदा है, इसको बोल लिए, अब इसको इस तरह से पीछे को ले जाएंगे पट्टी को और क्रास करते गए आगे खुला करके ये बॉर्डर वाले फंदे बोलेंगे और इसको इस तरह से थटाइट कर देंगे कि यहां से हमें अभी तक हम बॉल्डर बना रहे थे, यह जो कली है इस कलर से बनाएंगे और इस कलर से यह बॉल्डर बनाएंगे, यह देखिए अभ इसको भी आप गिंडलो एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ यह हमारे यह जो उल्टे की रो है यह भी बन गई है नौ और यहाँ दो दो करके नौ बार हमने फंदे भी छोड़ दिये और नौ फंदे यह बढ़ गए है अब यह देखे वापस क्या करना है अब यहाँ से हम यह दूसरे कलर की पट्टी लगा लेंगे इस पट्टी को अब उपर को लाएंगे यह देखे अब यह बॉर्डर के फंदे चार फंदे इस कलर से बना लेंगे यह ज़्य है हमने बॉर्टर के क्या फंदे से बना लिये और फिर आप बाकिए जो फंदे हैं अप हमें इस तो बोर्डर परपल से बनेगा अब मार्डर देखिए से बनावन करते हैं है हमने दो फंदद एक साथ ले करके यह देखें तो एक फंदद घट गया यह देखें दो फंदे को एक साथ बोन दिया बाकी यह देखें ही है यहां तक तो यह ब्यूदर के यह बढ़े हुए फंदे थे वह फंदे थे आपधें हमने एक फंदग हटा दिया यहां पर तो यह देखिए दो दो चार दो छे दो आठ आठ यह बचा हुआ है अब जैसे जैसे हमने दो दो फंदических पंदे मिलका हो जोड़े थे वैसे ही यह फंद यह और बुन लिए और यहीं से पलट जाएंगे मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बता रही हूं यह देखे आप पूरी वीडियो अगर ध्यान से देखोगे आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा यह देखे बनाना बहुत आसान है देखने में ब अब यह दूसरे कलर की पट्टी बनाने है तो जैसे हमने पहले बताया था क्रॉस कराते हूं यह देखें इस कलर से बुन लेंगे ये फंदा सिर्फ एक साइट से बुनते हैं एक साइट से उतारते हैं तो ये देखें किनारी बहुत सुन्दर आती ये चूटी से बन करके तैयर आती है देखें बहुत ही प्यारा लगता है इस वाज़े से ये पहला फंदा है सिर्फ एक साइड से बुनते हैं तो हमने जैसे उस साइट से बुन लिया तो अब इस साइट से उतार लेंगे फंदेग उतारा पट्टी को अपने साइट किया यह देखिए अब वापस जैसे हमने उस बर पन दो का एक किया था वैसे कर लेंगे कि आप हमें फंदय के बढ़ाने नहीं घटाने हैं तो यह देखे जो मत इस पटी को, आगे को ऐसे कर लेंगे फिर देखे यैसे दो फंदे को एक साथ बून लिया तो यह फंदा घट गई है पहले एक फंदा घट आया Healthich अब एक फंदा बाउर घट गया तो दो फंदा घट गया और यह देखे पट्टी को इसके साथ आगे को करके लेते हैं तो यह देखे, फिलाय से होती जाती है यहां पर, अब यह देखे, यह पट्टी खतम हो गए, तो बीच में इसके कैसे जोड़ते हैं, यह देखे, इस पट्टी के बीच में पट्टी को रख करके, यह देखे, इस तरह से लपेट लेते हैं, तो बिल्कुल भी पता नहीं चलत रहा है इसके अंदर कर लेंगे दोनों साइट के किनारों को इस पट्टी के अंदर दबा देते हैं तो विल्कुल पता नहीं चलता है कि हमने कहां से जोड़ा है कि हमें दो फंदा उसवार लिया था अब दो फंदा फिर नीचे साइट से ले लेगे तो यह दिखिए इस गयाब को खुतम करने के लिए एक पंदा उठा लेंगे और दोनों को एक साइट बना देंगे यह देखे एक साथी बंबोन दिया और एक फंदा और बोन लिया तो इस तरह से ये दो फंदे नीचे से हमने ले लिया और यहीं से पलट जाएंगे तो हर बार हमें नीचे से दो-दो फंदा लेते जाना है और यहां से जैसे हमने एक-एक फंदे बढ़ाएं वैसे हमें एक-एक फंदा घटाते जाना है इसी तरह से कली को पूरा कंप्लेट कर लेते हैं सीधे साइड से जो फंदा जिस कलर की पट्टी से बूना हुआ है उस कल साइरो तरफ में इस एक जैगर और ऑपने साइड के यह दिए है par कि मिले पुन ट्रियरत के अपने साइडिया यह देखिए दो पनड़ा एक इस तरह से हमने जना फनड बढ़ा है थे सभीं फनद면 घट गया यह देखिए यह देखें, फंदों को उल्टा उल्टा बना ले रहा है, लास्ट में यह जो दो फंदा और रहा गया है, छोड़ा हुआ, दो दो करके हमने हर बार फंदे लिया थे, तब यह लास्ट में यह फंदा रहा गया है, अब इसको भी ले करके बना लेते हैं, यहां पर गैप नहीं इस विए से हमने यह ङह फंद उठा ले दोनों को एक साथ बना देंगे देखे Is किस्तार से ऐग इसदा हो इहां पे बढ़ा हुआ था फंदे लिए और दो दो फंद में बने चीश घड़ कर लेंगे यह देखिए दोदो करके जो ही फंदे हमने छोड़े थे उन सभी फंदों को दोदो करके हमने ले लिया है अब यह देखिए हमारे पास जितने हमने फंदे डाले थे 24 फंदे 18 ये और 4 ये 22 वो सभी फंदे हमारे पास देखिए हो गए दो, दो चार, दो छेक, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चोदह, पंदरह, सोलह, सत्रह, अठारह हमने नीचे जो यह, यहां पे 18 फंदे डाले थे, यह पूरे 18 फंदे हो गए, और यह 4 फंदे बार्डर के, यह देखे, यहां पे क्रॉस कराते वे, इस पट्टी को पीछे को ले जाएंगे, इस पट्टी को आगे कुला करके, यह बार्डर के फंदे बना लेंगे, अब यहां हमने इस कलर से बनाई और आधे इस कलर से और ये भी देख लिए एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ उल्टे की नौ रो बन करके कंप्लीट हो गई है तो इस तरह से जितने ये ये जो अठारा फंदे हैं तो दो दो करके नौ बार हम इसको छोड़ते हैं और दो दो करक नौ बार एक एक फंदे बढ़ जाते हैं और एक फंदे नौ बार ये घड़ भी जाते हैं और उतनी रो ये बन करके कंप्लीट होती है ये देखे जो ये बॉर्डर बना हुआ है इसकी भी देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ तो ये देखे सभी बराबर बरा लेन उसरे बना लेग Yo अब वापस यहां से जैसे हमने काली यहां बनाई था एक फंदे बढ़हायए थी आज यह धुम स्टार्ट करेंगे तो यहां से इस बढ़ हुआ है यह देखे जो फंदां करना है हमें अब इसी में दूसरा फंदा बना लिया यह देखिए तो यह एक फंदा बढ़ गया बाकि सभी फंदों को उल्टा उल्टा भूल लेंगे जैसे देखिए इसमें बना हुआ है यह देखिए कली हो गई फिर कलर चेंज करएं दूसरी कली स्टार्ट कर देते हैं तो एक लिए कली में यह दोनों कलर से आधी कली एद देखिए यह ब्रॉण कलर से बनी हैं और आधी यह परपल से like बार्टा बनाएंगे और वैसे यह बように यह ऐब यहां से हम ने एक समझे बढ़ा लिए और यहां पर यहां चोह दिया है Oh you just say कि जैसे हमने पहले बनाए थी कली वैसे ही कली बनाते जाना है अब यह जो बढ़ावा फंदा है इसको भी उल्टाई बोल लेंगे अब यह देखें क्रॉस कराते हैं अब इसके लगती बॉर्डर बोल लेंगे अब यह मारी दूसरी कले स्टार्ट हो गई है एक फंदा यहां से बढ़ता जाएगा और यहां से दू-दो फंदा छोड़ते जाएंगे यह देखिए हमने जो भी फंदे यह बढ़ाया थे कि करके यह नौ फंदे सभी फंदे हमने घटा दिये लास्ट में एक फंदा बचा है यह आपको और बता देती हूं कैसे घटाते हैं यह देखिए पहला फंदा उतारा पट्टी को अपने साइट कर लिए यह चार बाटर क अब यह देखिए दो फंदे एक साथ लेकर के बुण लेंगे और इस पट्टी को कि सहरे से आगे को कर लेंगे और इसससे बुलेंगे यह टेल सिलाई करते हैं उससे से ये बनता जाता है। यह देखें जोंट होता जाता है। कि बाकि सभी फंदों को इस तरह से उल्टा उल्टा बूल लेंगे। यह देखें। यहां पर नौ फंदे थे वो सभी नौ फंदे घंड गठा दिये अब लास्ट के यह दो फंदे जो हम नीचे से दो-धु फंदे ले रहे हैं तो लास्ट के बचे इसको भी बना लेते हैं यह देखे एक फंद उठाया गयाब का साधे के लिए दोनों को एक साथ बना दिया इसको såई अ bunları यह कंपर यहां पर यह फंदि उठाव्ण और कि और यहां पर यह फंद वैंप में से यह बनाया है तो जैसे देखें इदर के लिए सेम ऐसे इसमें कोई गैप नहीं है अब यह देखे सबीफंदों को उल्टाउट बूल लेंगे फिल्टा उतार करके पट्टी को अपने साइड कर लिए अब यह देख कि अब दूसरे कलर की पट्टी से बनाना थे इसको क्रास कराते हुए इस देखे कि दूसरी कलर पट्टी आगे को करके इसको फड़क टाइट कर लेंगे और यह बना लेंगे अब हमें यह से कलर चेंज करना है तो यह लाश फंदे को बुनेंगे नहीं पट्टी को पीछे करके इस फंदे को उतार लेंगे अब यह देखिए जैसे हमने इधर पर बनाया था अब ऐसे ही देखिए यह भी नौ फंदे हमने एक एक करके नौ फंदे घटा दिये और दो दो करते वे यह नौ बड़ 18 पंदे हमने ले लिये और यह रो भी देखिए गिल लिजे एक दो तीन चार पांट छे शाथ आठ नो और ऐसे ही यह बॉर्डर है इसमें भी देखिए एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ तो यह सभी बराबर बराबर बिल्कुल आए हुए अगर आप ऐसे बनाओ गए तो आपका पैदान बहुत ही अच्छा बनेगा यह देखे, अब यहाँ से कलर चेंज करेंगे यह एक कली बन करके कम्प्लीट हो गई है अब यह देखे, जैसे हमने पहले किया था यहाँ पे यह देखे, यहाँ पे यह कलर चेंज किया था वैसे ही यहाँ पे भी कर लेंगे यह देखे, अब यह परपल कलर से बॉर्डर के जो चार फंदे हैं इनको परपर कलर से बना लेंगे है यह देखे अब वापस जैसे हमने यह कली बनाई थी यहां से स्टार्ट करी थी यह देखे इस पायदान में यह कली बन गई तो जैसे हमने यहां पर एक एक फंदे बढ़ाये थे वैसे अब यह दूसरी कली जो हमने श्टार्ट किया है इस पे भी अब यहां पे एक एक फंदे बढ़ाते जाएंगे तो यह देखे अब यहां पे यह चार बॉर्डर के फंदे हो गए अब यहां पे यह देखे यह जो फंदा है इसमें आगे के साइड से लेकर के यह देखे पीछे के साइड से इसको ब बना लिया तो इस तरह से यह फंदा बढ़ गया बाकी के फंदों को उड़ा उड़ा बुनते जाएंगे जैसे हमने पहली कली बनाई थे वैसे ही सभी कलियां बन करके त्यार हो जाएंगे अब यह दूसरी कली बनाना श्टार्ट हो गया है एक कली में आधा ब्राउन से और आधा पर्पल कलर से बनाए है आप अपनी पसंद का कोई भी कलर इसमें लगा सकते हो आपको जो कलर पसंद के दो कलर कोई से भी ले सकते हो मैंने बहुत आसान तरीके से आपको बताया है यह देखिए अब फिर वापस यहाँ पर हमने एक फंदा बढ़ा लिया यहाँ पर और अब यहाँ पर दो फंदे छोड़ देंगे और यहीं से परड़ जाएंगे सीधे साइड से जो फंदा जिस कलर की पट्टी से बनाते जाएंगे सीधे साइड से हमें कुछ भी नहीं करना है यह देखिए जो बढ़ाया है वह फंदा है इसको बून लेंगे और फिर क्रॉस कराते विए इस पट्टी को आगे हूँ कर लेंगे यह देखिए यह कले बन करके कंप्लेट हो गई अब यह दूसरी कले स्टार्ट हो गई है इसी तरह से आप पूरा पायदान बना करके कंप्लेट कर लोगे इसमें इस तरह से यह देखिए एक दो तीन कली हमने बना लिए है हाफ बन गया है तो इस तरह से छे कली बनेगे अगर आप कोई खिचाव आया पायदान में कुछ भी हो तो आप एक कली एक्ट्रा भी बना सकते हो वैसे अगर आप यह बराबर गिन करके बनाओगे तो यह छे कली में कंप्लेट हो जाएगा अगर आपकी यह लाइन कम हो जा क्या करेंगे इस तरह से देखें दो फंदा एक साथ ले करके बनाते हुए फंदे को बंद कर देंगे यह देखें फिर वापस सलाई में डाला और दो फंदा ले लिया दोनों को एक साथ बोन दिया तो यह देखें फिर वापस सलाई में डाला और आगे से एक फंदा लिया इसको दोनों को एक साथ बना दिया। इसथरे से यह दिखे यह फंदे गाट गया है, और आगे यह जिस कलर से है उसको तुछ इसको बनाएगे। क्योंकि यहाँ पे भी देखिए हमने फंदे अलगअलग कलर से डाले हैं वैसे जब फंदे बंद करेंगे तो जिस कलर से फंदा होगा उसको उसी कलर से बंद करेंगे तो ऐसे दो का एक करते बंद करके फिर दोनों को आपस में पकड़के इसको सिलाई लगा देंगे तो पूरा पायदान बंद करके कंप्लेट हो जाएगा यह देखे देखने में कित सकते हैं, थेंक यू